पिछले बार मोदी के मोदी जी के लहर में भाजपा डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख, चार चार लाख वोटों से सीट पे चुनाव जीती है, लेकिन औरंगाबाद में महज सत्तर हजार मतों के अंतर से ही भाजपा वहां पे चुनाव जीत पाई थी। दलितों में टूट है, वहां पे चिराग पासवान का फैक्टर नहीं चल रहा है औरंगाबाद में।
औरंगाबाद में। हम्म।
औरंगाबाद में पासवानों के नेता सरबजीत पासवान, एभव सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो पासवान समाज के वोट हैं वो आरजेडी के साथ जा रहे हैं।
अच्छा।
चंद्रवंशी समाज हैं वो आरजेडी को वोट कर रहे हैं।
हम्म।
आपको ताजुब लग रहा होगा लेकिन आरजेडी को वोट वहां पे जा रहा है।
हम्म।
रविदास समाज को बीएसपी ने टिकट दे दिया है।
हम्म।
पिछले बार बीएसपी ने यादव समाज को टिकट दिया था, लेकिन इस बार रविदास समाज को दिया है।
हम्म।
वो रविदास समाज का वोट काट रहे हैं, नुकसान भाजपा को ही है, जो कि मानती है कि दलित महादलित हमारे साथ है, हमारे साथ चिराग पासवान है, हमारे साथ जीतन राम मांझी है, लेकिन रविदास मत जो है वो बीएसपी के साथ जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
इमामगंज विधानसभा के जहां से जीतन राम मांझी विधायक हैं, उस क्षेत्र के 70 से 80 परसेंट महादलित वोटर जो है, भुइयां मुसहर जो है, वो माले कैडर है, माले कैडर, प्योर माले कैडर हैं एकदम।
माले कैडर। हम्म।
वो जो माले का जो वहाँ कैडर है वो वही है और काफी अग्रेसिव हैं।
हम्म।
तो ये देखिए भाजपा का जो दलित महादलित समीकरण है पूरा विखंडित है। वहां जो राजपूत और भूमिहार का जो वोट है इसमें दस पंद्रह हजार का अंतर है, कह सकते हैं कि लगभग लगभग बराबरी में है, लेकिन भूमिहार वोटरों में भी वहां टूट है।
हम्म। हम्म। तो किस बात की?
अब सुशील सिंह से नाराजगी हो या कुछ और बात हो, हो सकता है भूमिहारों का आरजेडी प्रेम जग गया हो। रामलुटन सिंह के परिवार से उनके पापा भी सांसद रहे, फिर बेटा भी सांसद रहे, ये चीज बहुतों को चुभती है।
हम्म।
ये जो बेस वोट था, जो गया का जो तीन विधानसभा क्षेत्र होता था, गुरुआ, इमामगंज और टेकारी, इस क्षेत्र में सुशील सिंह, कोयरी दांगी और भूमिहार, इसी मतों के सहारे राजनीति करते थे।
हम्म। हम्म।
कोयरी दांगी जान रहे हैं, उनके स्वजातीय उम्मीदवार हैं, तकरीबन कोयरी दांगी दो लाख वोटर हैं पूरा लोकसभा क्षेत्र में, पूर्णतः टूट गया।
हम्म। हम्म।
गया का जो तीन विधानसभा क्षेत्र है, जो मैं मानता हूं, टेकारी, गुरुआ, इमामगंज, यहाँ आरजेडी बम्पर लीड ले रही है।
हम्म। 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 अच्छा।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, लोकसभा चुनाव को लेकर अब बिहार के चालीसों सीट पर दंगल शुरू हो चुका है। एक तरफ प्रथम चरण के चुनाव को लेकर प्रचार प्रसार खूब देखने को मिल रहा है। 19 अप्रैल को चार सीटों पर वोटिंग होनी है, नवादा, औरंगाबाद, गया और जमुई। ऐसे में जो स्टार प्रचारक हैं वो भी मैदान में उतर गए हैं। तो अब जानने की उत्सुकता भी दर्शकों में बढ़ गई है कि इन चारों सीटों पर किस तरफ पलड़ा भारी है, कहां पर क्या हो रहा है, समीकरण कैसे साधे जा रहे हैं और जीत, जीत जो है वो किसकी हो सकती है। तो इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर राय प्रतीक जी जुड़े हुए हैं और आज इस वीडियो में हम नवादा और औरंगाबाद सीट की चर्चा करेंगे, क्योंकि देखिए एक तरफ औरंगाबाद में आरजेडी ने कुशवाहा गेम खेला है और वहीं नवादा में भी कुशवाहा गेम ही खेला गया है, लेकिन दोनों ही सीटों पर समीकरण जो है वो बदल भी रहे हैं और किसी को नुकसान तो किसी को फायदा होते दिखाई दे रहा है। तो चर्चा करने के लिए राय प्रतीक जी से सीधे जुड़ते हैं और बात सबसे पहले औरंगाबाद सीट की करते हैं। आप औरंगाबाद अभी गए थे, वहीं से लौट कर आए हैं, क्या ऐसा खबर निकल रहा है, क्या समीकरण बन रहा है, किसका नुकसान और किसका फायदा होते दिखाई दे रहा है?
नमस्कार तिवारी जी, मैं पहले आपको बता दूं, अभी औरंगाबाद से सिटिंग सांसद है भाजपा के सुशील कुमार सिंह।
हम्म।
दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा लीजिएगा, शायद उन तीन टर्म से वो सांसद है, तीन या, तीन या चार टर्म, या चौथा टर्म है उनका जो चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म।
तो पिछले बार इनको सुशील सिंह जी को चार लाख सत्ताईस हजार सात सौ इक्कीस मत आए थे BJP के सिंबल पे। उस समय भी आरजेडी के सिंबल पे कुशवाहा चुनाव लड़ रहे थे, हाँ, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के सिंबल पर उपेंद्र प्रसाद जी।
हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के सिंबल में प्रसाद। हम्म।
लेकिन उपेंद्र प्रसाद जी का कुशवाहा फेस और अभय कुशवाहा जी का कुशवाहा फेस दोनों में अंतर है।
हम्म। अच्छा।
अभय कुशवाहा जी का जो कुशवाहा फेस है वो Lalu प्रसाद यादव जी का जो सामाजिक न्याय का जो उनका मंत्र है, सामाजिक न्याय का जो चेहरा है, उस पर वो खड़े उतरते हैं।
अच्छा।
हाँ, बिल्कुल। तो ये उपेंद्र प्रसाद जी को आरजेडी को पिछले चुनाव में तीन लाख संतावन हजार एक सौ उनहत्तर मत आया था, तकरीबन सत्तर हजार मतों के, जबकि पिछले बार मोदी के मोदी जी के लहर में भाजपा डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख, चार चार लाख वोटों से सीट पे चुनाव जीती है, लेकिन औरंगाबाद में महज सत्तर हजार मतों के अंतर से ही भाजपा वहां पे चुनाव जीत पाई थी।
हम्म। हम्म।
फिर एक चीज और देखने वाली बात है तिवारी जी, वहां पे बहुजन समाज पार्टी बीएसपी के यादव प्रत्याशी थे, उन्होंने तैंतीस हजार सात सौ बहत्तर मत पाए थे।
हम्म।
तो एक तरह से आप जब बीएसपी के यादव मतों को उसमें माइनस कर देते हैं तो तकरीबन ज़्यादातर यादव ही उनको मत दिए थे, क्योंकि यादव प्रत्या जो यादव प्रत्याशी थे उनको अपने समाज में पैठ था, हाँ, जा, जाति वाली बात थी।
हम्म। हाँ, जात जात का बात है। हम्म।
तो तैंतीस हजार सात सौ बहत्तर मत को सत्तर हजार में माइनस कर दीजिएगा तो तकरीबन छत्तीस सैंतीस हजार वोट के ही का ही अंतर एक बचता है।
हम्म। हम्म।
पिछले भी चुनाव के अंतर जाइएगा, लेकिन इस बार क्या हुआ है, इस बार आप जान रहे हैं कि गया में आरजेडी ने पासवान कार्ड खेला है।
हम्म।
सरबजीत पासवान मंत्री रहे हैं, कृषि मंत्री रहे हैं, पर्यटन मंत्री रहे हैं, काफ़ी मजबूती से गया में चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जब गया की बारी आएगी तो हम वहाँ का भी बताएंगे।
हम्म।
और अभय कुशवाहा के बारे में आपको पता होगा कि ये टेकारी से विधायक रहे हैं, इस बार भी बेलागंज से सुरेंद्र यादव के खिलाफ चुनाव लड़े थे।
हम्म।
इनका गया में अपना आधार वोट है कोड़ी वोटों का, तो क्या कर रहे हैं कि सरबजीत पासवान को साफ साफ गया जिले में कोयरी मत जो है उनको मिलता हुआ देखा जा रहा है, जबकि पासवान मत जो है औरंगाबाद लोकसभा क्षेत्र में तकरीबन सवा लाख से डेढ़ लाख तक हैं, क्योंकि औरंगाबाद लोकसभा में दलित महादलित आबादी तकरीबन साढ़े चार से पाँच लाख है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
बड़ी संख्या में, लेकिन दलितों में टूट है।
हम्म।
वहां पे चिराग पासवान का फैक्टर नहीं चल रहा है औरंगाबाद में।
औरंगाबाद में। हम्म।
औरंगाबाद में पासवानों के नेता सरबजीत पासवान, एभव सेवेंटी से एट्टी परसेंट जो पासवान समाज के वोट हैं वो आरजेडी के साथ जा रहे हैं, आरजेडी के साथ जा रहे हैं।
अच्छा। आरजेडी के साथ। अच्छा।
और यही नहीं, मैं कई क्षेत्रों में गया, मैं बोध गया में भी चंद्रवंशी कहार समाज, चंद्रेश्वर चंद्रवंशी जदयू से चुनाव लड़ रहे हैं जहानाबाद से।
हम्म हम्म। हम्म।
भाजपा ने भी एक चंद्रवंशी समाज को राज्यसभा भी भेजा है।
हम्म।
प्रेम कुमार कैबिनेट मंत्री हैं, उस क्षेत्र से एक, एक दो चंद्रवंशी एमएलसी भी हैं। काफी प्रतिनिधित्व दिया गया है। ये नहीं कह सकते हैं कि चंद्रवंशी समाज जितने भी सीमित संख्या में उनको काफी ज्यादा प्रतिनिधित्व लोकसभा, राज्यसभा, एमएलसी, विधायक, मंत्री सब कुछ उनको दिया गया है।
हम्म।
लेकिन मैंने बोध गया जहां से सरबजीत विधायक हैं आरजेडी के, उस क्षेत्र को मैंने देखा, वहां के चंद्रवंशी समाज आरजेडी के साथ हैं।
विधायक है।
मैं औरंगाबाद गया, गुरुआ क्षेत्र में गया, कुटुंबा क्षेत्र में गया, यहाँ तक कि रफीगंज साइड में भी जो चंद्रवंशी समाज हैं वो आरजेडी को वोट कर रहे हैं।
हम्म।
आपको ताज्जुब लग रहा होगा, लेकिन आरजेडी को वोट वहां पे जा रहा है।
हम्म।
उसके बाद देखिए दलित महादलित, दलित में तो पासवान का आप देख लिए, महादलित में एक रविदास है, जिनको आप कॉमन शब्द में बोलते हैं चमार, मतलब उनका एक शुद्ध नाम है आया हुआ रविदास समाज।
हम्म। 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 हम्म।
रविदास समाज को बीएसपी ने टिकट दे दिया है।
हम्म।
पिछले बार बीएसपी ने यादव समाज को टिकट दिया था, लेकिन इस बार रविदास समाज को दिया है।
हम्म।
वो रविदास समाज का वोट काट रहे हैं, नुकसान भाजपा को ही है, जो कि मानती है कि दलित महादलित हमारे साथ है, हमारे साथ चिराग पासवान है, हमारे साथ जीतन राम मांझी है, लेकिन रविदास मत जो है वो बीएसपी के साथ जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब मैं आपको पहले दलित महादलित वोटों में सेंधमारी के बारे में बता रहा हूं, दलित महादलित कितना बीजेपी के साथ जा रहा है। उसके बाद देखिए आपका महादलित जो जीतन राम मांझी जिस जाति पे अपने वो करते हैं, क्लेम करते हैं कि भुइयां मुसहर जो है होता है वो हमारे साथ हैं, एक बड़ी संख्या में इमामगंज में, टेकारी में, गया के तीनों जिला में, औरंगाबाद में भी एक बड़ी संख्या में मुसहर मांझी वोटर है।
हम्म।
लेकिन वहां के मुसहर मांझी मोस्ट ऑफ देम जो मैं वहां से देख कर आ रहा हूं, तो खास करके इमामगंज विधानसभा के जहां से जीतन राम मांझी विधायक हैं, उस क्षेत्र के 70 से 80 परसेंट महादलित वोटर जो है, भुइयां मुसहर जो है, वो माले कैडर है, माले कैडर, प्योर माले कैडर हैं एकदम।
माले का हम्म।
वो जो माले का जो वहाँ कैडर है वो वही है और काफी अग्रेसिव हैं।
हम्म।
तो ये देखिए भाजपा का जो दलित महादलित समीकरण है पूरा विखंडित है, ये इधर उधर नहीं जा रहा है, आरजेडी के तरफ जा रहा है, रविदास बीएसपी में जा रहा है, पासवान और भी आरजेडी के तरफ जा रहा है, और मा, मांझी भुइयां जो है ये भी जो है आरजेडी के तरफ जा रहा है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
दलित महादलित जो पांच लाख का एक मजबूत वोट बैंक है, इसमें टूट है।
हम्म। लेकिन ये तो कहा जाता है कि औरंगाबाद सीट सवर्णों की है, राजपूतों का दबदबा रहा है, तो राजपूत में ब्राह्मण है, भूमिहार भी हैं, सवर्ण जो है वो किन के तरफ हैं और उनका रुझान किधर है?
दरअसल मैं बता दूं, 2008 में परिसीमन हुआ था, अगर वस्तु स्थिति देखिएगा औरंगाबाद लोकसभा क्षेत्र के सवर्णों में कोई भी जाति दो लाख नहीं है।
हम्म। अच्छा।
राजपूत वोट भी पौने दो लाख के ही आसपास हैं, कम ही होंगे, ज़्यादा नहीं होंगे, क्योंकि गया का जो तीन विधानसभा है, इमामगंज, गुरुआ, टेकारी, ये तीनों विधानसभा मिला के चालीस पचास हजार वोट भी इनके मुश्किल से होते हैं।
हम्म। हम्म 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 और ये तीनों औरंगाबाद लोकसभा में आते हैं।
औरंगाबाद लोकसभा क्षेत्र का बच्चा भूमिहार, भूमिहार का देखिए टेकारी एक मजबूत गढ़ है, जहां भूमिहार के अस्सी पचासी हजार वोट होंगे टेकारी विधानसभा में।
हम्म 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 हम्म
टेकारी के बाद आपका जो है गुरुआ में बीस बाईस हजार वोट है, इमामगंज में भी दस पंद्रह, नहीं इमामगंज में पंद्रह प्लस होगा, काफ़ी सारे गांव हैं, लोग नहीं जानते हैं, लेकिन इमामगंज में भूमिहार का अच्छा प्रभाव है।
हम्म हम्म हम्म
इमामगंज में रफ़ीगंज में कम वोट है।
हम्म
रफ़ीगंज का जो भूमिहार का वोट था, जैसे ये, ये गांव था लट्टा, पौथू, ये सब जो बड़ा बड़ा गांव था, सब गोह विधानसभा में काट के मिला दिया गया।
हम्म
रफ़ीगंज में काफ़ी सीमित संख्या में वोट हो गया है, सात आठ हज़ार होगा, अब काफ़ी हो गया ये वोट।
हम्म हम्म
लेकिन कुटुम्बा में पच्चीस तीस हज़ार भूमिहार का वोट है, काफ़ी संख्या में मजबूत है। औरंगाबाद शहर में भी बीस पच्चीस हज़ार, मतलब वहाँ जो राजपूत और भूमिहार का जो वोट है, इसमें दस पंद्रह हज़ार का अंतर है, कह सकते हैं कि लगभग लगभग बराबरी में है।
हम्म हम्म
लेकिन भूमिहार वोटरों में भी वहाँ टूट है।
तो किस बात की?
अब सुशील सिंह से नाराजगी हो या कुछ और बात हो, हो सकता है भूमिहारों का आरजेडी प्रेम जग गया हो।
आरजेडी प्रेम कैसे जग जाएगा? तो भूरा बाल साफ करो, भूमिहार भूल गया।
अब वहाँ के लोग का स्थानीय स्थिति परिस्थिति क्या है, वो खुद नफा नुकसान खुद का जोड़ रहे होंगे।
हम्म हम्म
भूमिहार वोटों में टूट है, ये आप मान लीजिए। अनिल कुमार और डिप्टी सीएम विजय सिन्हा दोनों रोड शो किए हैं, कल ही परसों की बात है, रोड शो जाके किए हैं, काफ़ी मशक्कत करना पड़ रहा है।
टूट है। हम्म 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 हम्म
टेकारी विधानसभा में अगर न भूमिहार हंड्रेड परसेंट भी अगर न आरजेडी के साथ जाएंगे, अरे ये बीजेपी के से, तो वहाँ पे बराबरी की स्थिति आएगी, संभवतः दो चार पाँच हजार से आप वहाँ पे बीजेपी लीड कर जाए, ऐसी स्थिति बनी है।
आरजेडी के साथ बीजेपी के साथ। हम्म हम्म
लेकिन वहाँ नहीं है, फिफ्टी फिफ्टी है, फिफ्टी फिफ्टी।
हम्म फिफ्टी फिफ्टी।
यही सिर्फ टेकारी में ही नहीं, टेकारी में फिफ्टी फिफ्टी। अब अगर अदर विधानसभा जाइएगा औरंगाबाद क्षेत्र के, वहाँ आरजेडी के तरफ जो भूमिहार जा रहे हैं उनकी संख्या ज़्यादा है।
हम्म
तो ये आप कह सकते हैं कि सामाजिक न्याय का जो का जो खांचा है उसको अभय कुशवाहा ज़्यादा बना रहे हैं।
हम्म
चंद्रवंशी समाज बता दिए, चंद्रवंशी समाज भी आरजेडी के साथ जा रहा थी पिछड़ा में, दलित महादलितों में टूट है।
हम्म हम्म
और सबसे जो बेस वोट था, जो गया का जो तीन विधानसभा क्षेत्र होता था, गुरुआ, इमामगंज और टेकारी, इस क्षेत्र में सुशील सिंह, कोयरी दांगी और भूमिहार, इसी मतों के सहारे राजनीति करते थे।
हम्म हम्म
कोयरी दांगी जान रहे हैं, उनके स्वजातीय उम्मीदवार हैं, तकरीबन कोयरी दांगी दो लाख वोटर हैं पूरा लोकसभा क्षेत्र में, पूर्णतः टूट गए हैं।
हम्म हम्म हम्म
भाजपा को लग रहा है कि हमारे एक प्रदेश सचिव कोई दांगी हैं, वो हमको पाँच परसेंट भी वोट दिला देंगे, लेकिन ये उनका भ्रम है।
हम्म हम्म
मैंने ग्राउंड स्थिति, वस्तु स्थिति मैंने देख के आया है, दांगी का अच्छा प्रभाव है गुरुआ में।
हम्म
और इमामगंज विधानसभा तो बीजेपी भी मान रही है कि हम लीड नहीं ले रहे, वह माल
अच्छा, वो सीट जहां से जीतन राम मांझी विधायक है।
विधायक है, वह माले का इतना ज़्यादा प्रभाव है, इतना ज़्यादा माई समीकरण मजबूत है आरजेडी का कि वो इमामगंज जो है श्योर शॉट, सबसे श्योर शॉट जो लीड वाली सीट है वो इमामगंज है।
हम्म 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 अच्छा ये बताइए, आप तो कह रहे हैं कि आरजेडी लीड करेगी, लेकिन जो एनडीए के अंदर चेहरे हैं तो पुराने नेता तो थे ही, लेकिन जो पिछले बार हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के कैंडिडेट थे उपेंद्र प्रसाद, टिकट की होड़ में थे, मिला नहीं तो BJP में शामिल हो गए। और कई नेता हैं जिन्होंने छोड़कर BJP का दामन थाम लिया है। और निखिल कुमार जो कांग्रेस के सीनियर लीडर, वो भी टिकट की रेस में थे, उनको नहीं मिला, तो राजपूत वोटों में ऐसी नाराजगी है। तो ये आप इन नाराजगियों को कैसे आप अनदेखा कर सकते हैं?
नहीं, नाराजगी है, हम आपको बताएंगे।
हम्म।
छबो विधानसभा का भी मैं बताता हूँ क्या मैंने वहाँ पे देखा है।
हम्म।
औरंगाबाद सदर विधानसभा BJP को कम से कम वहाँ तीस से पैंतीस हजार वोटों से लीड करना चाहिए, समीकरण उनके साथ है औरंगाबाद सदर।
अच्छा। हम्म, औरंगाबाद। हम्म।
लेकिन मैं वहाँ भी दस से बारह हजार, दस हजार से ज़्यादा मतों से लीड करते BJP को नहीं देख रहा हूँ, क्योंकि वहाँ भी भीतरघात है।
अच्छा। हम्म।
BJP के जो पूर्व मंत्री पूर्व विधायक रहे हैं रामाधार सिंह, वो राजपूत वोट को कितना डैमेज कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं तो देख रहा हूँ कति पिछड़ा वोट में चंद्रवंशी समाज वगैरह जो उनके कैडर है उनको वो डैमेज करके बैठे हुए हैं, तो बहुत हद तक डैमेज वहाँ भी हो रहा है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
निखिल कुमार साइलेंट है, कहीं ना कहीं राजपूत समाज का जो वहाँ वोट है सुशील सिंह से कुछ ऐसे भी नाराजगी अदावत चलती है।
हम्म। फिर किस बात की नाराजगी जब निखिल कुमार है ही नहीं मैदान में, एकलौता राजपूत चेहरा है, तो उसको भी छोड़कर क्यों हटेंगे?
देखिए, हर क्षेत्र की राजनीति होती है, जैसे गढ़ होता है मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, भूमिहारों का गढ़ है, एक मधेपुरा, तो वहाँ जो होता है ना अपने समाज का एक होता है ना एक टिकैत बनने में, एक होता है वो एक गढ़ स्तंभ बनने में, जो स्तंभों की लड़ाई होती है वो लड़ाई है।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो रामलुटन सिंह के परिवार से है, उनके पापा भी सांसद रहे, फिर बेटा भी सांसद रहे, ये चीज बहुतों को चुभती है।
हम्म। अच्छा, तो, तो राजपूत परिवार को उससे क्या फायदा होगा अगर वो हट जाएंगे, सुशील सिंह के खिलाफ वोट कर देंगे तो फायदा क्या है?
ये तो राजपूत समाज को जाके बताना पड़ेगा क्या फायदा होगा, लेकिन नाराजगी है।
हम्म।
अब ये राजपूत अपने जात जमात की राजनीति करते हैं, वोट देते हैं, या भीतर खुन्नस जो भीतर घात जो होता है वो कर दे, ये देखने वाली बात होगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन भीतर घात की आशंका औरंगाबाद सदर विधानसभा क्षेत्र में भी है, क्योंकि सदर विधानसभा में वैसे समाज के ठीक ठाक वोटर है, वैसे समाज मैंने पूरे लोकसभा क्षेत्र में देखा वो और BJP के साथ है, वैसे समाज है।
है। हम्म। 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 साथ है। हम्म।
लेकिन अति पिछड़ा समाज भी अधिकांश है उनके साथ, लेकिन कुछ कुछ वोट जो है अधिकांश चंद्रवंशी हो गया, दांगी वांगी वगैरह जो पिछड़ा मान लीजिए, जो भी मान लीजिए, ये सब वोट जो है कोड़ी कुशवाहा ये सब छिटक रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दलित महादलित तो पूरा वोट बैंक टूट गया है BJP का, पूरा टूट गया है, पूरा पूरा टूट।
वो भी BJP का पूरा टूट गया। पासवान, चिराग पासवान का कोई महत्व नहीं है उस क्षेत्र में।
महत्व है जो चिराग पासवान के कैडर होंगे, जुड़े होंगे, कुछ, कुछ हाँ कुछ वोट हैं, लेकिन अधिकांश वहाँ पासवानों के लीडर सरबजीत पासवान है।
हम्म, लोजपा के कैडर। अच्छा, लोगों वहां के पासवानों ने मान लिया, और इसीलिए सर जीतन राम मांझी भी अब गया में चिराग पासवान से प्रचार करवा रहे थे और बिहार का भविष्य बता रहे थे।
हाँ, मान लिया है। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हम्म।
और वहाँ का जो अभी जो मैं देख रहा हूँ, गया का जो तीन विधानसभा क्षेत्र है, जो मैं मानता हूँ टेकारी, गुरुआ, इमामगंज, यहाँ आरजेडी बम्पर लीड ले रही है।
हम्म। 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 अच्छा।
लेकिन BJP मानती है कि टेकारी हम लीड करेंगे।
हम्म मानती है।
जो मैंने जो मैं BJP वाले से बात किया तो BJP वाले का मानना है कि औरंगाबाद सदर और टेकारी ये दो विधानसभा हम लोग बम्पर लीड करेंगे और रफीगंज में भी हमको बढ़त मिलेगा।
हम्म।
ये BJP का मानना है कि मतलब वो भी मान रहे हैं कि मैं हम तीन विधानसभा क्षेत्र में ही बढ़त लेने की स्थिति में हैं अगर मेहनत करेंगे तो, टेकारी, रफीगंज और औरंगाबाद।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं जो अभी तक मान रहा हूं टेकारी में बम्पर लीड आरजेडी को जाएगा, क्योंकि भूमिहार वोट जो है वो टूट गया। आप 2015 का विधानसभा चुनाव देखिए ना, भूमिहार वोट एकजुट होकर अनिल कुमार को गया था, फिर भी अभय कुशवाहा वहां से चुनाव जीते थे।
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार साथ थे मान सकते हैं, लेकिन नीतीश कुमार का जो वोट बैंक है, कोरी वो जो सामाजिक न्याय वाला जो वोट था वो भी तो
लेकिन उसमें यह भी था ना कि राजद भी तो जुड़ गया था, मुस्लिम एम और यादव का जब वोट जुड़ा तो बड़ अभय कुशवाहा को बढ़त मिला।
हाँ, तो अभी भी तो वही है ना, अभी अभी भी तो स्थिति वही है, ऊपर से माले भी है, नक्सली मतलब माले का प्रभाव वाला क्षेत्र है वो सब रहा है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। तो मोटा मोटी माना जाए कि औरंगाबाद में अब सुशील सिंह की हालत पतली है।
हालत पतली है।
हम्म
गया का तीनों विधानसभा टेकारी, गुड़वा और इमामगंज, तीनों विधानसभा आरजेडी लीड कर रही है।
हम्म ये तीनों जो हम्म
यही नहीं, कुटुंबा में आरजेडी को क्लियर क्लियर बढ़त है।
हम्म हम्म
पिछले बार का भी आंकड़ा जो है उनको उनके पास है कि हम कहाँ कितना वोट से लीड किए थे, तो उनको खुद आशंका है कि कुटुंबा हम लीड नहीं कर रहे हैं, कुटुंबा भी आरजेडी लीड कर रही है।
हम्म नहीं कर रहा है। हम्म
और रफीगंज में फाइट है बराबरी का, उसमें भी आरजेडी को ही एज है, क्योंकि वहां मुस्लिम और कोयरी अच्छा खासा वोट है, दोनों जा दोनों जा
हम्म। नहीं तो उपेंद्र कुशवाहा हैं एनडीए में कोयरी वोटरों को लुभाने के लिए कि उनका चेहरा भी काम नहीं कर रहा है, सम्राट चौधरी का चेहरा काम नहीं कर रहा है।
सम्राट ये यही यही तो कह रहे हैं, टैक्टिक टैक्टिकल वोटिंग कर रहे हैं कुछ।
और क्या मोदी मैजिक जिसकी चर्चा होती थी वो खत्म हो गई।
बिल्कुल, पिछले बार ही देखिए ना, पिछले बार भी मोदी मैजिक था, कितना कसम कस फाइट हुआ है लोकसभा में, आप देख सकते हैं कितना कसम कस फाइट से सुशील सिंह जीते हैं।
हम्म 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 हम्म
इस बार तो और एंटी इनकम्बेंसी है, मोदी जी का थोड़ा मैजिक भी डाउन हुआ है, और जहां तक हमें पता है शायद औरंगाबाद में मोदी जी का सभा नहीं हुआ है।
हम्म देखिए होगा,
गया आ रहे हैं, औरंगाबाद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं नहीं पता, लेकिन नहीं हुआ है।
शुरू में तो हुआ ही था जब नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री एक मंच पर पहली बार जब नीतीश कुमार एनडीए में आए थे तो औरंगाबाद आए ही थे।
अच्छा, हाँ आए थे, चलिए मान सकते हैं, लेकिन अभी का जो वहां का औरंगाबाद का प्रभाव देख रहे हैं, सिर्फ हम औरंगाबाद सदर विधानसभा एक ही विधानसभा है जहां से हम BJP को लीड करते देख रहे हैं, उसमें भी जितना भाजपा सोच सकती है उस हिसाब से लीड नहीं है, से लीड नहीं नहीं है।
हम्म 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 उस हिसाब से लीड नहीं है, तो यहाँ पर नुकसान BJP को औरंगाबाद में देखने को मिल रहा है। तो देखिए ये औरंगाबाद लोकसभा की हम चर्चा कर रहे थे। राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक बड़ा कार्ड खेला, जदयू के अभय कुशवाहा को अपनी खेमे में ले आए, वहां से मैदान में उतार दिया और अब ऐसा लग रहा है कि उनके लिए ये ट्रंप कार्ड साबित होता नजर आ रहा है। कई नेताओं को अपने पार्टी में दरकिनार कर अभय कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया गया है। अब मानना है राय प्रतीक जी का कि वहां पर अभय कुशवाहा का कार्ड जो है वो आरजेडी के लिए चल गया है। अब देखना होगा कि जब 19 अप्रैल को वोटिंग होती है, 4 जून को रिजल्ट आते हैं, तो किसके पक्ष में ये आंकड़े जो हैं वो जाते हैं। लेकिन जाते जाते एक नजर हम आपको इन छह विधानसभाओं के बारे में भी बता देते हैं, क्योंकि बार बार गया और औरंगाबाद की जिक्र हो रही थी तो आप ज्यादा कंफ्यूज ना हो। Loksabha Aurangabad के अंतर्गत छह विधानसभा आते हैं, कुटुंबा, औरंगाबाद और रफीगंज, ये तीनों विधानसभा औरंगाबाद जिले के हैं और गुरुआ, इमामगंज और टिकारी जो है वो गया जिले के हैं। और इन छह को जोड़कर एक औरंगाबाद लोकसभा बना था। और इन औरंगाबाद लोकसभा के विधानसभाओं पर भी नजर डालें तो कहीं ना कहीं इंडिया का पलड़ा जो है वो भारी नजर आता है, जिस प्रकार का समीकरण है। अब रिजल्ट बताएगा कि ये पूरा मामला किसके पक्ष में जाता है। बने रहिएगा Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।